नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BPSC उनहत्तरवीं पीटी परीक्षा की वैकेंसी में इजाफा, दो महीने में 6000 टीचर्स का वेतन कटा, पचपन हुए सस्पेंड। बिहार जातीय गणना को लेकर केंद्र सरकार ने बदला हलफनामा। बिहार के सरकारी स्कूलों में Raksha Bandhan को लेकर इस दिन मिलेगी छुट्टी। भारत पाक के मैच से पहले मोहम्मद रिजवान की बड़ी भविष्यवाणी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BPSC उनहत्तरवीं पीटी परीक्षा की वैकेंसी में इजाफा। BPSC उनहत्तरवीं एकीकृत संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा की रिक्ति में बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से इजाफा किया गया है। दरअसल आयोग की ओर से सप्लाई इंस्पेक्टर के तैंतीस पदों को बढ़ाया गया है, जिसके साथ अब BPSC उनहत्तरवीं पीटी परीक्षा में कुल पदों की संख्या चार सौ पचहत्तर हो गई है, जो कि पहले चार सौ बयालीस थी। बता दें कि तैंतीस पद जो बढ़ाए गए हैं उनमें चार एस सी, एक एस टी, चार ई बी सी, एक बी सी, एक बी सी महिला और तीन ई डब्ल्यू एस श्रेणी की है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब परीक्षा का आयोजन तीस सितंबर को किया जाएगा, जिसके लिए कुल दो दशमलव सात शून्य लाख अभ्यर्थियों के द्वारा आवेदन किया गया है। वहीं इस परीक्षा का रिजल्ट यानी कि BPSC उनहत्तरवीं पीटी परीक्षा का रिजल्ट पंद्रह नवंबर को जारी किया जाएगा, जिसके बाद इस परीक्षा में पास होने वाले अभ्यर्थी नौ से सोलह दिसंबर तक आयोजित होने वाले मुख्य परीक्षा में भाग लेंगे। इसके बाद इंटरव्यू होगा और फिर रिजल्ट प्रकाशित किया जाएगा। दो महीने में छह हजार टीचर्स का वेतन कटा, पचपन हुए सस्पेंड। बिहार में शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाया जा सके, इसके लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा कई सख्त कदम उठाए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब तक उनके आदेश के बाद पिछले दो महीने के भीतर राज्य में छह हजार शिक्षकों का वेतन काटा जा चुका है, तो वहीं पचपन शिक्षकों को निलंबित किया गया है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार अब तक राज्य के जिन जिलों में से एक भी शिक्षकों के वेतन को नहीं काटा गया है, उनमें पूर्वी चंपारण, जमुई, शिवहर और सारण के नाम शामिल हैं। वहीं भागलपुर जिले में दो शिक्षकों का वेतन काटा गया है। इसके अलावा अरवल में तीन तथा खगड़िया और रोहतास में नौ नौ शिक्षकों का वेतन काटा गया। अन्य जिलों में दस से लेकर तीन सौ शिक्षकों तक का वेतन काटा गया है। वहीं जिन पचपन शिक्षकों का विभिन्न कारणों से निलंबित किया गया है, उनमें छब्बीस शिक्षक सीतामढ़ी से और छह शिक्षक बांका के शामिल हैं। रंग बिरंगी रोशनी से जगमगाएगा Pitrupaksha Mela. गया में Pitrupaksha Mela को लेकर प्रशासनिक स्तर पर समेत हर स्तर पर तैयारियां जोरों शोरों से की जा रही है। मुख्य तौर पर साफ सफाई, लाइट, नाली आदि की व्यवस्था। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार पितृपक्ष मेले को लेकर पहले से लगी स्ट्रीट लाइट के अलावा दो सौ लाइटें और लगाई जाएंगी, जिनमें से रबर डैम से लेकर सीताकुंड तक तीस लाइटों को और लगाया जाएगा। बिजली व्यवस्था देख रहे सहायक अभियंता विनोद कुमार सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि लाइट जेम पोर्टल से खरीदी जा रही है। इसके साथ ही मेला क्षेत्र में जगह जगह पेड़ पौधों व रास्तों पर भी रंग बिरंगी लाइट लगाने का प्रस्ताव पारित किया गया है। मेले के सफल आयोजन के लिए और उसकी सुरक्षा को देखते हुए हेडक्वार्टर से दो सौ से अधिक महिला पुरुष जवान आएंगे, जिनकी तैनाती अलग अलग स्थानों पर रणनीति के आधार पर की जाएगी। हर प्लेटफॉर्म पर मे I help you का काउंटर बनाया जाएगा।
Matric pass विद्यार्थी free JEE NEET coaching के लिए करे आवेदन। बिहार बोर्ड की ओर से अब मैट्रिक के मेधावी छात्र छात्राओं को अपने ही प्रमंडल में मेडिकल और इंजीनियरिंग की कोचिंग की सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। ऐसे में इसके लिए विद्यार्थी 3 सितंबर तक आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस कोचिंग के लिए वही विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं जिन्हें गणित और विज्ञान में 70-70 अंक मिले हो या फिर दोनों विषयों को मिलाकर कम से कम 150 अंक आया हो। मालूम हो कि विद्यार्थियों का चयन लिखित परीक्षा और साक्षात्कार के माध्यम से किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बोर्ड की ओर से बिहार की राजधानी पटना समेत जिन जिलों में मेडिकल और इंजीनियरिंग की कोचिंग खोलने की तैयारी की जा रही है, उनमें मुजफ्फरपुर, छपरा, दरभंगा, सहरसा, पूर्णिया, भागलपुर, मुंगेर और गया के नाम शामिल है। छात्रों के चयन के लिए लिखित परीक्षा 10 दिसंबर को आयोजित की जाएगी। बिहार जातीय गणना को लेकर केंद्र सरकार ने बदला हलफनामा। बीते दिन बिहार में जाति जनगणना को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई की गई, जिसमें इस मामले को लेकर केंद्र सरकार के द्वारा एक हलफनामा दायर किया गया था, जिसमें केंद्र सरकार की ओर से कहा गया था कि जनगणना कराने का अधिकार केंद्र सरकार को है, राज्य सरकार को नहीं। हालांकि कुछ घंटे के बाद ही सरकार की ओर से हलफनामे को वापस ले लिया गया और फिर सरकार ने दूसरा हलफनामा दाखिल किया, जिसमें पैरा पाँच को सरकार की ओर से हटाया गया और साथ ही कहा गया कि यह अनजाने में शामिल हो गया था। मालूम हो कि पैरा पाँच में ही कहा गया था कि जनगणना कराने का अधिकार केंद्र सरकार के पास है। वहीं अब इसके बाद बिहार की सियासत गरमाई हुई है। लालू यादव के द्वारा कहा गया कि बीजेपी का जन्म ही पिछड़ा विरोध में हुआ है। बीजेपी कभी भी नहीं चाहती कि वंचित वर्गों का सामाजिक और आर्थिक उत्थान हो। किसी भी गरीब वर्ग के लोगों के कल्याणार्थ हेतु बिहार सरकार द्वारा कोई सामाजिक सर्वे कराना गरीब विरोधी बीजेपी को अनुचित कैसे लगता है। वहीं मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा कहा गया कि गरीब और पिछड़ा विरोधी बीजेपी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में शपथ पत्र देकर बिहार सरकार द्वारा गरीबों और वंचितों के उत्थान एवं जन कल्याणकारी योजनाएं बनाने के लिए जुटाए जा रहे सटीक, वैज्ञानिक और विश्वसनीय आंकड़ों के जातीय सर्वे का विरोध किया है। बिहार के सरकारी स्कूलों में Raksha Bandhan को लेकर इस दिन मिलेगी छुट्टी। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दे दी गई है कि बिहार के सरकारी स्कूलों में Raksha Bandhan को लेकर छुट्टी 31 अगस्त 2023 को दी जाएगी। मालूम हो कि राजकीय राजकीयकृत परियोजना उत्क्रमित माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में पहले से अवकाश तालिका में 30 अगस्त को छुट्टी घोषित की गई थी, लेकिन अब अवकाश की तिथि में संशोधन कर इसे इकतीस अगस्त कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस संबंध में बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष रघुवंश प्रसाद सिंह के द्वारा शिक्षा विभाग को एक पत्र लिख Raksha Bandhan के लिए 30 अगस्त के स्थान पर 31 अगस्त को अवकाश घोषित करने का अनुरोध किया गया था। कंटेनर पर लदा दो सौ इक्यासी कार्टन विदेशी शराब किया बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की टीम की ओर से जी तोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्करों के द्वारा तस्करी के लिए आए दिन नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला बिहार के औरंगाबाद के एन एच एक पर ओबरा थाना क्षेत्र के शंकरपुर चेक पोस्ट के पास का है, जहां उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर एक कंटेनर से अलग अलग ब्रांड का कुल दो सौ इक्यासी पेटी विदेशी शराब बरामद किए गए हैं और साथ ही टीम के द्वारा एक चालक को भी गिरफ्तार किया गया है। फिलहाल मद्य निषेध अधिनियम की सुसंगत धाराओं के अंतर्गत प्राथमिकी दर्ज कर उत्पाद पुलिस आगे की कार्रवाई में जुटी है। राज्य में पंद्रह नदियों ने लाल निशान को किया पार। बिहार में पंद्रह नदियां ऐसी हैं जिसने लाल निशान को पार कर लिया है, जिससे कि राज्य में बाढ़ की स्थिति बन रही है। गंगा नदी के जलस्तर में पिछले कुछ समय में 30 सेंटीमीटर से अधिक की बढ़ोतरी हुई है। नवगछिया अनुमंडल में बहने वाली कोसी नदी का जलस्तर कुर्सेला पुल के पास 21 सेंटीमीटर बढ़कर उनतीस दशमलव आठ पाँच मीटर तक पहुंच गया है। कोसी व सीमांचल क्षेत्र में बारिश अधिक होने से कोसी का जलस्तर और भी बढ़ सकता है। इन स्थिति को देखते हुए आपदा प्रबंधन के द्वारा जिलों को आदेश भेजा गया है और निर्देश दिया गया है कि नदियों में ओवरलोड नाव का परिचालन न करें, नदियों के किनारे गश्ती बढ़ाई जाए, नदियों में चलने वाली नाव की कोडिंग की जाए ताकि नाव की पहचान हो सके। नालंदा खुला विवि को मिला अपना भवन। आज लगभग 36 साल बाद बिहार में दूरस्थ एवं मुक्त शिक्षा प्रदान करने वाला इकलौता विश्वविद्यालय Nalanda Open University को उसका अपना भवन मिल गया है। बता दें कि पहले इसका भवन बिहार की राजधानी पटना के बिस्कोमान भवन में था, जो कि अब राजगीर में आ चुका है। मालूम हो कि आज बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा नालंदा खुला विश्वविद्यालय के राजगीर स्थित नए भवन का उद्घाटन कर दिया गया है। यह नई बिल्डिंग लगभग दस एकड़ में फैली हुई है और इसे बिहार राज्य शैक्षणिक आधारभूत संरचना विकास निगम लिमिटेड की ओर से बनाने में कुल एक सौ सत्रह करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। इस भवन में छात्रों के लिए कई सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। इस विश्वविद्यालय में कई तरह के कोर्स संचालित किए जाते हैं। सिमुलतल्ला आवासीय विद्यालय में कक्षा छह प्रवेश परीक्षा के द्वितीय Dummy Admit Card जारी। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जो सिमुलतल्ला आवासीय विद्यालय में कक्षा छह में नामांकन लेने के लिए आवेदन किए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि नामांकन के लिए होने वाली प्रवेश परीक्षा को लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा Dummy Admit Card जारी कर दिया गया है। ऐसे में अब अभ्यर्थी दो सितंबर दो हज़ार तेईस तक Dummy Admit Card में हुए त्रुटि को यूजर आईडी और पासवर्ड की मदद से सुधार सकते हैं। मालूम हो कि बोर्ड की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार कक्षा छह में प्रवेश परीक्षा के लिए यह दूसरा Dummy Admit Card जारी किया गया है, जो कि समिति की website H T T P colon slash slash secondary dot Bihar board online dot com पर दो सितंबर दो हज़ार तेईस तक उपलब्ध रहेगा। बता दें कि इस बारे में बिहार बोर्ड के द्वारा ट्वीट कर जानकारी दी गई है। थाने की पुलिस भी काटेगी ऑनलाइन चालान। इन दिनों बिहार की राजधानी पटना में ट्रैफिक नियमों के पालन को लेकर ट्रैफिक पुलिस के द्वारा सख्ती बरती जा रही है। इसी कड़ी में अब ट्रैफिक पुलिस के साथ साथ शहरी थाने की पुलिस भी मशीन से जुर्माना वसूलेगी। इसको लेकर ट्रैफिक एसपी के द्वारा आदेश जारी कर दिया गया है। मालूम हो कि शहरी थानों को निर्देश दिया गया है कि वे पुलिस लाइन जाकर एचएचटी डिवाइस ले ले और पुलिस अधीक्षक कार्यालय जाकर अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड भी ले ले। ट्रैफिक एसपी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बिहार की राजधानी पटना में छह नए जगहों पर ऑटोमेटिक नंबर प्लेट रिकॉर्डर यानी कि एएनपीआर कैमरा इंस्टॉल किया गया है। वहीं शहर के तेईस जगहों पर पहले से यह कैमरा लगाया जा चुका है जो कार्यरत है।
आज राष्ट्रीय खेल दिवस पर बिहार के 400 खिलाड़ी हुए सम्मानित। आज यानी कि 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। ऐसे में आज के दिन राष्ट्रीय खेल दिवस के मौके पर बिहार की राजधानी पटना के ज्ञान भवन में आयोजित कार्यक्रम में बिहार के 400 खिलाड़ियों को और 11 प्रशिक्षकों को उनके राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न खेलों में शानदार प्रदर्शन के लिए खेल सम्मान से सम्मानित किया गया, जिनमें से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पदक जीतने वाले सत्रह खिलाड़ी, पैरा नेशनल के चौरानवे, नेशनल एथलेटिक्स के आठ, तीरंदाजी के एक, बॉल बैडमिंटन के दस, बॉक्सिंग के पाँच, साइकिलिंग के दो, कैरम के छह, कबड्डी के तेईस, कराटे के दो, नेटबॉल के बारह, पेनकेक सल्ट के छह, रग्बी के सैंतीस, सेपक टाकरा के पैंतालीस, सॉफ्ट टेनिस के दो, स्विमिंग के एक, ताइक्वांडो के ग्यारह, वेट लिफ्टिंग के तीन, कुश्ती के चार, वुसु के चार, ड्रैगन बोट के आठ, जुजुत्सु के अट्ठाईस, संबो के बीस, हैंडबॉल के तैंतीस, थांगटा के चार खिलाड़ियों को सम्मानित किया जाएगा। Nitish kumar के संयोजक न बनने वाले बयान पर प्रशांत किशोर का तंज। इंडिया गठबंधन की बैठक से पहले संयोजक बनाए जाने के सवाल पर मुख्यमंत्री Nitish kumar का ये बयान इन दिनों सुर्खियों में है कि हमको कुछ नहीं बनना है। सूबे के सीएम के इस बयान पर तंज कसते हुए जन सुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा है कि जहां तक विपक्षी एकता से संदर्भ में नीतीश के प्रयास का सवाल है, उनकी अपनी हालत इतनी खराब है जो अपने राज्य में अपना पैर रखने का ठिकाना नहीं है, तो आप देश के स्तर पर भला क्या करेंगे। अगर आप ऑर्डर में देखें तो सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस है, उसके बाद तृणमूल, उसके बाद डीएमके है, जो पूरे पूरे राज्य जीत कर बैठे हैं। उनके पास 20-20, 25-25 एमपी हैं, वे अपने राज्यों में जीतने का दावा कर सकते हैं। Nitish kumar के पास कुछ है ही नहीं, न दल बचा है न इमेज बचा है, तो किस आधार पर आपको संयोजक बना दिया जाए। उन्होंने कहा कि आप कर्नाटक, तमिलनाडु, बंगाल में जाकर देखिए भला कौन Nitish kumar की चर्चा कर रहा है। सुशील मोदी, विवेक ठाकुर और Chirag Paswan को मिली बड़ी जिम्मेदारी। राज्यसभा सभापति के द्वारा अपने प्रशासनिक अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली आठ विभाग संबंधित संसदीय स्थायी समितियों का लोकसभा अध्यक्ष के परामर्श से पुनर्गठन किया गया है, जिसमें भाजपा सांसद सुशील कुमार मोदी को कार्मिक, लोक शिकायत, कानून और न्याय समिति का अध्यक्ष बनाया गया है और विवेक ठाकुर को शिक्षा, महिला, बच्चे, युवा और खेल संबंधी समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। वहीं लोजपा रामविलास के प्रमुख Chirag Paswan को उद्योग समिति का सदस्य बनाया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मौजूदा समय में कुल चौबीस विभाग संबंधी स्थायी समितियां हैं। इनमें से प्रत्येक समिति के इकतीस सदस्य हैं, जिनमें से इक्कीस लोकसभा और दस राज्यसभा से हैं। ऐसे में अब आठ डीआरएससी का पुनर्गठन किया गया है। भारत पाक मैच से पहले मोहम्मद रिजवान की बड़ी भविष्यवाणी। कल से यानी कि 30 अगस्त से एशिया कप 2023 का आगाज हो रहा है और इसका पहला मैच पाकिस्तान और नेपाल के बीच खेला जाएगा। वहीं पाकिस्तान और भारत के बीच महामुकाबला 2 सितंबर को होने वाला है। ऐसे में भारत पाक मैच से पहले पाकिस्तान के विकेटकीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान के द्वारा स्टार स्पोर्ट्स से बातचीत करते हुए एक बड़ी भविष्यवाणी की गई है। उन्होंने कहा है कि एशिया कप दो तेईस के लिए भारत पाक दोनों ही देशों की टीमें काफी मजबूत है और दोनों टीमों की अपनी मजबूती और कमजोरियां हैं। ऐसे में ये तय उस पर ही होगा जो टीम दबाव को बेहतर तरीके से झेल पाएगी, उसी को जीत हासिल होगी। उन्होंने कहा कि भारत ने एक अच्छी टीम तैयार की है और ऐसा ही कुछ हमारे साथी हैं। भारत की अपनी ताकत और कमजोरियां हैं और पाकिस्तान का भी ऐसा ही है। यह दबाव वाला मैच है और पूरी दुनिया की नजरें इस मैच पर होंगी। दोनों टीमों के खिलाड़ी क्रिकेट खेल रहे हैं, लेकिन जो काफी समय से खेल रहे हैं उनके टीम में होने से टीम को एक मजबूती मिलती है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुसरत बनो, रंजीत मिश्रा, गोनर शर्मा, एच के शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, राजकिशोर महतो, प्रिंस सैनी, पी के पासवान, अनवर करीम खान, हरीश्वर कुमार, अखिलेश यादव, मोहम्मद सकीर हुसैन, हरि मदन चौधरी, मोहम्मद वसीम आमीन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में Raksha Bandhan को लेकर बाजार में कैसा माहौल है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।